नमस्कार देवी और सज्जनों, एक बार फिर आपके सामने एक नए टॉपिक के साथ मैं शिव, एक नया टॉपिक। आज हम आपको कुछ ऐसी चीज सिखाएंगे जो मैंने पहली, दूसरी, तीसरी और जो भी वीडियो अब तक बनाई है रीजनिंग की, उसमें मैंने आपको ये कहा था कि एक कोड डिकोड का जो चैप्टर है, इसमें आप अपने हिसाब से कोड डिकोड कर लीजिए। अपने फैमिली में आपके मेंबर्स हैं या आपके सर्किल में या आपके फ्रेंड सर्किल है, उन्हें कोई ना कोई नाम दे दीजिए तो आपके कोड याद हो जाएंगे, फिर आप इन्हें जीवन पर्यंत भुला नहीं पाओगे। ठीक है, शायद आ, किया नहीं किया ये तो आपको ही पता होगा, मुझे तो किसी ने कमेंट किया नहीं कि नहीं हुआ। दो चार लोगों के कमेंट आए हैं, दो चार लोगों ने कहा है कि आप हमें बता दीजिए किस तरह से कोड डिकोड किया जाता है। चलो आज इस बात पर एक वीडियो बनाते हैं, छोटी सी वीडियो होगी, केवल पाँच सात दस पंद्रह बीस पच्चीस मिनट की, ज्यादा नहीं होगी, बस पढ़ दिया ऐसे ही। अच्छा दोस्तों, एक बात बताइए, आपका क्या विचार है, what you think about it, कि एक स्टूडेंट को या एक सामान्य इंसान को या एक पर्सन को स्वार्थी होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? कहते हैं, लोग कहते हैं कि एक स्टूडेंट को स्वार्थी होना चाहिए, मतलब अपने काम को उसे ज्यादा अहमियत देनी चाहिए। ये बात तो सही है, अपने काम को अहमियत देनी चाहिए, लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि जब आप किसी की हेल्प करते हैं और उससे जो उठने वाली पॉजिटिव वेव्स है वो आपके अंदर चली जाती है, आपका माइंड, आपका शरीर, आपका तन मन अच्छा हो जाता है। वहां से जो पॉजिटिव वेव्स निकलती है उसका फल, उसका जो पारितोषिक है वो कहीं ना कहीं आपको जीवन में जरूर मिल जाएगा। ये मेरा मानना है, ये मेरा मानना है। जैसे कि एक पुराने समय की बात है, एक टीचर की जॉब लग गई, एक टीचर की जॉब लग गई तो वो जाने लगा एक गांव में, प्राइमरी टीचर था, गांव में जॉब लग गई, वहां तक आने जाने का कोई साधन नहीं था दोस्तों। तो साधन नहीं था तो वो क्या करता, उसने पहले देखा कि भाई पैदल जाने में बहुत समय लग जाता है, टाइम इतना है नहीं, पैसा नहीं है मेरे पास इतना, तो क्या करूं, इधर उधर से लोन वोन लेके उसने एक स्कूटर खरीद लिया। ठीक है दोस्तों, एक स्कूटर खरीदने के बाद क्या हुआ कि वो उसने जब वो अपने स्कूल जाता था तो वो सोचता था कि भाई जितनी परेशानी मुझे हुई है तो इस रास्ते पर उन्हें भी परेशानी होती होगी जो इस रास्ते से गुजरकर अपने किसी ना किसी काम से जाते हैं। तो उसका एक, उसने एक एम्बिशन बना कि मुझे रास्ते में जो भी लोग मिलेंगे मैं उन्हें बिठाकर उस गांव तक जरूर लेकर जाऊंगा और उस गांव से यहां तक जरूर लेकर आऊंगा। ठीक है, तो उसने ऐसा ही किया, जब भी उसके सामने कोई पड़ जाए तो उसे बिठा लेता था और उसी गांव में ले जाकर छोड़ देता था, गांव से फिर ले आता था, मतलब उसका एक रूटीन सा हो गया था। एक बार ऐसा हुआ एक बार ऐसा हुआ, कोई डाकू, डकैत, चोर, चक्का, तो वो भी उसके स्कूटर पे पीछे बैठ गया और सुनसान से रास्ते पर जाकर उसको एक चाकू लगा दिया और उसका स्कूटर छीन लिया उसने। ठीक है, जब छीन लिया उसने कहा, रुक जाइए भाई, एक बात मेरी सुनते जाना, स्कूटर ले जाओ तुम, कोई बात नहीं, यहाँ ये रास्ता बड़ा सुनसान है, मैं यहाँ कोई आ, मिलता नहीं किसी की हेल्प करने के लिए, आप जहां भी जाओगे तो एक कहानी मत सुनाना कि मैं किसी के पीछे बैठा था और मैंने ऐसे ऐसे करके स्कूटर स्नैच किया है, छीन लिया है या ऐसे किया है। क्योंकि अगर आप ऐसा कहोगे, आप ऐसा कहोगे तो कोई भी किसी की हेल्प नहीं करेगा, और यदि हेल्प नहीं करेगा तो फिर ये इस तरह की चीजें घटित होती रहेगी, कोई भी किसी की नहीं करेगा, स्वार्थी लोग हो जाएंगे। तो जब एक दिन बीत गया, दो दिन बीत गए, चार दिन बीत गए, छह दिन बीत गए, दस दिन के बाद देखा तो कि उसके एक घेर में, घेर कहते हैं जहाँ घर होता है उससे अलग एक कोई प्लाट होता है उसे घेर कहते हैं, तो वहां उसे एक दिन वो स्कूटर खड़ा मिला। स्कूटर खड़ा मिला और स्कूटर में एक चिट्ठी थी, उस चिट्ठी पे लिखा था, माफ कीजिएगा मैंने आपका स्कूटर चुरा लिया, मैं इसको रख नहीं पाया। उसका कारण ये था कि मैं जहां भी गया उसको लेकर के वहीं एक आवाज आई, अरे मास्टर जी कहाँ है आज, मास्टर जी का स्कूटर ले रहे हैं आप, अब मास्टर जी कहाँ है आज, गुरु जी कहाँ है आज, गुरु जी का, मतलब उसकी इतनी पहचान हो गई थी उस शहर के अंदर, उस गांव के अंदर, वो उस एरिया में इतनी पहचान हो गई थी उस स्कूटर की कि सब जानने लगे थे कि भाई इस पे कभी ना कभी कोई ना कोई जरूर बैठा था, कभी ना कभी कोई ना कोई उस पर जरूर बैठा था, तो सब जानते थे, इसलिए वो स्कूटर वापस आया। तो मोरल ऑफ the story आप सब समझते हैं क्या है कि भाई जो हम किसी की हेल्प करेंगे वो कहीं ना कहीं किसी ना किसी रूप में आपको मिल जाएगा, जरूर मिल जाएगा, ये आ, मेरा विश्वास है। ठीक है, तो हेल्प करते रहिए, जब भी आपको लगे कि हाँ मेरे अंदर क्षमता है, कैपेसिटी दी है हेल्प करने की, तो करिए, क्योंकि हेल्प करना और हेल्प करवाना इनमें बहुत डिफरेंस है, वेरी डिफरेंस बिटवीन देम। क्योंकि जो हेल्प करता है उसे भगवान ने ही हेल्प करने के लिए बनाया है, भगवान ने उसे ऐसे बनाया है कि तुम हेल्प कर सकते हो। और जब भगवान के, जब तेरी रजा के बिना एक पत्ता भी नहीं हिलता मेरे खुदा, तो फिर मैं कैसे बड़ा हुआ, मैं कैसे बड़ा हुआ, या मैंने ये कर दिया, मैंने वो कर दिया, ऐसा कुछ भी नहीं है, उसके ऊपर ही होता है सारा कुछ काम। ठीक है, हसरत ये कि तुम्हें देखूं और देखता रहूं, हसरत ये कि तुम्हें देखूं और देखता रहूं, हालात ये कि तू भी दूर रहे और मैं भी दूर रहूं, हालात ये कि तू भी दूर रहे और मैं भी दूर रहूं, निगाहे इश्क भी पहचानती है दुनिया, झुका के रख नजर तू भी, झुका के मैं भी नजर रहूं। चलिए दोस्तों, नया सेशन शुरू करते हैं।
क्या सेशन है? मैंने कहा था कोड डिकोड कैसे किया जाता है। कोड डिकोड की एक पहेली, क्या एक आसान सा एक जोक बनाते हैं, जो क्या एक हंसी हंसी खेल में चलते चलते पढ़ लेते हैं, हंसते हंसते सीख लेते हैं, खुश होकर सीख लेते हैं। चलिए कोड डिकोड कैसे करेंगे? जैसे मैंने बताया था आपको कि आपके यहां A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. X Y Z और लिख लेते हैं यहां, एक्स वाई जेड। देखो ये थ्री और ये फोर, ये फोर यहां तक की, और क्या यहां तक ले लीजिए आप इन्हें। इनका कोड आपके याद हो गया होगा कि एक A one B two C three D four E five, ठीक है। X Y Z, X Y Z क्या है कि twenty four, twenty four, twenty five, twenty six, ठीक है। ये ट्वेंटी फोर एक्स और ये ट्वेंटी फाइव और ये ट्वेंटी सिक्स, ये ट्वेंटी सिक्स, ठीक है जी, ये ट्वेंटी सिक्स। चलिए ये तो हमारे हो गए तैयार, तैयार है ना। X Y Z, X twenty four क्या है कि ऐसा भी कह लीजिए अगर नहीं करना चाहते, ये एक्स होता है कांटा लगाइए, कांटा लगाने का मतलब होता है कि ट्वेंटी फोर आवर्स हमें काम नहीं करना है, ट्वेंटी फोर आवर्स हमें काम नहीं करना है, ट्वेंटी फोर आवर्स पर कांटा लगा है। अब आपके पास केवल दो बचे हैं, वाई और जेड, वाई ट्वेंटी फाइव, वाई twenty five और जेड ट्वेंटी सिक्स। यहां से आगे चलते हैं, यहां से आगे चलते हैं। ये कहता है वन है, ये कहता है टू है, ये कहता है थ्री है, ये कहता है फोर है और ये कहता है फाइव है, ठीक है। अब यहां से आगे हम कोई ट्रिक्स लगाते हैं। अगर आपके पास अच्छी कोई ट्रिक्स है, अच्छा कोई मेथड है, अच्छी कोई बात है, तो मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, जोड़ लेंगे हम इनमें, या तुम अपने आप जोड़ लेना, क्योंकि you are very intelligent also, just like a great person, ठीक है। चलिए साहब, यहां क्या है, एफ पर चलते हैं। एफ का अगर हम फिक्स करें, एफ फिक्स विद सिक्स, तो यहां विद सिक्स जो आया है, तो यहां ये मान लीजिए कि एफ सिक्स पर है, F fix with six, F fix with six, मतलब एफ को फिक्स मान लिया और वो सिक्स के साथ फिक्स हो गया, तो क्या कहोगे, एफ फिक्स विद सिक्स। एक जो आपकी टंग पर आ जाए वो याद रहेगा। एफ फिक्स विद सिक्स। चलिए साहब जी, आपने जब आप कंपटीशन में हैं तो आपने पढ़ा होगा कि भाई जो सम्मेलन है जी सेवन होता है, जी नाइन होता है, जी एट होता है, तो जी सेवन, जी सेवन एक सम्मेलन होता है, ठीक है। तो यहां जी सेवन लगा सकते हो, जी सेवन, जी सेवन, ये याद हो जाएगा, जी सेवन। जैसे T twenty, G seven T twenty, T जो है हमारा ट्वेंटी पर आता है, टी को भी ज्यादा याद करने की जरूरत नहीं अलग से, T twenty G seven, G seven T twenty, right. चलिए आगे, ये कहता है हाइट, एच को आप एट पर आता है, एच कितने पर आता है, एट पर आता है। या तो इसे कह लीजिए कि भाई उसका हार्ट आठ इंच का है, एच से बना हार्ट, हार्ट कह लीजिए आठ इंच का है, या अपना हार्ट कह लीजिए my heart is eight inch, my heart is eight inch. तो एच आठ, तो ऐसा भी कह सकते हो H eight H, eight H, eight H, eight H कह सकते हो, या ये कह लीजिए कि भाई मेरा हार्ट जो है आठ इंच का है। हार्ट बनता है एच से, एच से हाइट बनती है, हार्ट बनता है, हाइट लगा लीजिए, हार्ट लगा लीजिए, तो क्या कहोगे मेरा हार्ट जो है एट इंच का है, एट इंच, या हाइट कह लीजिए इसकी, कुछ भी कह लीजिए, समझ लीजिए इसकी जगह दूसरा भी जोड़ सकते हो। देखो ये आई है, आई होता है किस पर, नो पर। तो आपने जब व्हाट्सएप की चैटिंग करते हैं तो आप लिख देते होंगे I know, I know who are you, या I know you will not come, I know, I know who are you. अगर यहां ये लगा देते हैं हम I know who are you, तो ये नाइन जो है I know, इस नो को ऐसे कह सकते हो I know, I know who are you, I know who are you. अगर हम नेक्स्ट पर चलते हैं, जे पर चलते हैं, जे का बताइए क्या हो सकता है, जे का क्या हो सकता है, जे पर लेकर चलेंगे तो जे का क्या कर, कर, कर सकते हो बताइए, जे का क्या कर सकते हो, एल का क्या कर सकते हो और के का क्या कर सकते हो। अगर हम इस के की बात करें, ये जे पर, जे पर कितने पर आता है, टेन पर आता है, तो ये जे से जेब बना सकते हो आप, कह सकते हो कि मेरी जेब में तो भाई दस रुपए भी नहीं है, फूटी कौड़ी छोड़ दो, आज फूटी कौड़ी नहीं कहना, आज तुम्हें पढ़ना है तो ये कह दो मेरी जेब में दस रुपए भी नहीं है, there is no ten rupees in my pocket, या इन माई जेब कह लीजिए।
मेरी जेब में तो भाई दस रुपए भी नहीं है। दस रुपए से मतलब है जब जेब आया, जे आया तो जे टेन, यानी कि जब जेब कहोगे तो वो दस रुपए से संबंधित है, वो दस अंक है, दस नंबर पर है वो, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं के, के पर कर दो तुम कन्यादान। और भाई कन्यादान वहाँ ज्यादा अच्छा उन्होंने हमारा भाव नहीं किया, वहाँ केवल कन्यादान ग्यारह रुपए का डालकर आओ, ग्यारह रुपए का कन्यादान होना चाहिए। कन्यादान कितना होना चाहिए? के से बना कन्यादान, कन्यादान कितना होना चाहिए? ग्यारह रुपए का कन्यादान होना चाहिए। वैसे हमारे इस एरिया में इस अक्षर को सभी जानते हैं, कहते हैं एबीसीडी का ग्यारहवां अक्षर कौन सा होता है? एबीसीडी का ग्यारहवां अक्षर के होता है, ठीक है, या इसको कन्यादान कह लीजिए, राइट। अब हम चलते हैं एल पर। एल क्या कहोगे? लव। एल को लव जोड़ लीजिए, एल को love, love starts from love, क्या कहोगे? होने लगा है। Love began to start from age of twelve, मतलब दस बारह साल से ही लव स्टार्ट होने लगा है। आजकल बच्चे जो है आ, क्या कहते हैं कि सातवीं आठवीं में आते नहीं और लव के बारे में सोचने लगते हैं। तो यहां क्या कहोगे? Love start from ten, sorry love start from age of twelve. Twelve की एज से ही, बारह साल के ही बच्चे लव करने लग जाते हैं। L for love. तो यहां क्या कहोगे? Love start from age of ten, love starts from twelve. Twelve का मतलब होता है एज, तो एल किस पर रहोगे? L for love, love twelve पर आता है, ट्वेल्व की एज से ही स्टार्ट हो जाता है। मैं आपको कह रहा हूं फिर से कि भाई आप भी मुझे बताइए, ये कन्यादान है, ये हमारी जेब में दस रुपए भी नहीं है। I know who are you, eight H, ये हमारा हार्ट है कि हार्ट हमारा आठ इंच का है। हार्ट हमारा क्या है? आठ इंच का है। जी सेवन होता है, एफ है fix with six, fix with with six. अब हम यहां चलते हैं मंकी। अब इसको एम फॉर मंकी कह लीजिए, एम फॉर मोनू की मम्मी कह लीजिए। एम फॉर मंकी कहोगे तो इसे कह दीजिए कि भाई मंकी एक बार में ही दस तेरह इंच जंप लेता है, तेरह इंच जंप लेता है, तेरह इंच, थर्टीन इंच जंप लेता है। तो क्या कहोगे? Monkey jumps thirteen inch in one time, in one time. तो ये क्या कहोगे? बंदर कितना कूदता है? बंदर तेरह इंच कूदता है। बंदर जो वो बंदर है जो हमने देखा था codingdecoding में, उसमें एक बंदर था वो तेरह इंच कूदता था। और बंदर क्या होता है? मंकी होता है। मंकी उसमें तेरह इंच कूदता था, तेरह इंच कूदता था। अब इसने यहां एन कहा है, एन, एन से मतलब, एन का मतलब लगा लो नो, एन से मतलब है no, I am not, I am not, क्या कहोगे? I am not fourteen years old, I am not fourteen years old, कि मैं चौदह साल का नहीं हूं। एन पर आपने एक सेंटेंस बोला कि भाई मैं चौदह साल का नहीं हूं, I am not fourteen years old.
No I am not 14 years old, no नहीं मैं 14 साल का नहीं हूं। अगला अगला पढ़ते हैं, एन के बाद आता है O, O you are 15 years old, you are 15 years old, you are 15। उसने कहा मैं 14 साल का नहीं हूं। अगला ही ओ पर आता है, ओ कहता ओ you are 15 years old, तुम की, की तुम पंद्रह साल, 15 साल के हो। इसने कहा है कि मैं 14 साल का नहीं हूं, ये कहता है कि ओ तुम 15 साल के हो। यहां से लगाइए ओ, यहां से लगाइए no, I am not fifty, fourteen years old, 14 years old. इसे कहोगे ओ you are 15, you are 15, यहां इतना ही लिख दीजिए, you are 15, oh you are 15। भाई I am not 14, यहां से कहिए नो I am not 14, वो कहेगा ओ you are 15। तो ओ पर क्या होता है, ओ पर 15 आता है और नो, नो पर आता है आपका 14। चलिए साहब पी, पी क्या कहोगे, P Q R S. P Q R S का एक तो आपके इंग्लिश में आता भी है, इंग्लिश पढ़ते हो तो पी क्यू आर एस आता है, सेंटेंस इंप्रूवमेंट करते हैं, पी क्यू आर एस साथ साथ आता है। तो यहां क्या कहोगे आप पी क्यू आर एस में, देखो ये क्या होता है, पी 16 होता है, ये क्यू होता है 17 होता है, आर 18 होता है और एस 19 होता है। ठीक है दोस्तों, तो हम क्या कहेंगे, पी, पी से क्या कहते हैं कि भाई पी से पर्सन, पी से पर्सन लगा लीजिए कि 16 की एज में ही क्या होना चाहिए, पी से प्रेमी कह लो, प्रेमिका कह लो, पी से प्रेमी प्रेमिका, पी से प्रेमी प्रेमिका को 16 ईयर्स में ही, 16 की एज में ही आपस में फ्रेंडशिप करनी चाहिए। प्रेमिका को 16 की एज में ही प्रेमिका बननी चाहिए और प्रेमी को भी 16 की एज में प्रेमी बनना चाहिए। कह, कह सकते हो 16 की एज में, 16 एज से कम नहीं होना चाहिए प्रेमी एंड प्रेमिका, प्रेमिका और प्रेमिका और प्रेमी पी से, पी से प्रेमिका प्रेमी कितनी होनी चाहिए, एटलीस्ट 16 एज होनी चाहिए। अब यहां 17 चलता है, क्यू, क्यू का मतलब क्यू 17, 17 पर खतरा क्यों, 17 पर खतरा क्यों, क्यू को लगाओगे 17 पर खतरा क्यों, यहां लगाओगे कि भाई क्यू 17 पर खतरा क्यों है, 17 पर खतरा क्यों, क्यों, क्यों का मतलब होता है भाई ये आ, क्या होता है क्यू, ये क्यू, क्यू पर क्यू, 17 पर खतरा क्यों, क्यों 17 पर खतरा, 17 पर खतरा क्यों। ठीक है, आगे चलिए, यहां कहता है 18, 18 आर से बनता है right to vote, right to vote मतलब वोटिंग, वोटिंग का जो अधिकार मिलता है आपको वो कहां मिलता है, 18 पर मिलता है, राइट टू वोट। यहां कह लीजिए राइट टू वोट, आर से राइट टू वोट है, और राइट टू वोट कहां मिलता है कि 18 पर मिलता है। आर से right to vote, right to vote मतलब जब आपको अधिकार वोटिंग का मिलता है, और वो होता है राइट टू, राइट का मतलब होता है अधिकार, जो राइट टू वोट है तो वो अधिकार 18 की एज में आपको मिलता है। चलिए साहब, यहां होता है 19, 19 होता है एस। एस का मतलब क्या क्या हो सकता है भाई, एस नाइनटीन यहां हो गया आपका, ये सारा का सारा हो गया। ये आप एस का मुझे बताइए क्या होना चाहिए, 19 पर क्या होना चाहिए, 19 एस 19। देखो एस से क्या बन जाता है, एस से स्वीट भी बन जाता है, और आ, सावर भी बन जाता है, और साल्ट भी बन जाता है। ठीक है, यहां भी लगा लीजिए कि भाई एक साल्ट की जो, एक बार ऐसा हुआ था, एक साल्ट का पैकेट 19 रुपीज तक बिक गया था, एक साल्ट का पैकेट 19 रुपीज तक बिक गया था। और स्वीट, स्वीट का मतलब होता है मीठा, या शुगर कह लीजिए, शुगर, शुगर का मतलब होता है चीनी, चीनी भी 19 रुपीज पर केजी आती है। शुगर, शुगर 19 केजी, 19 रुपीज पर केजी, एस नाइनटीन, समझ गए। और टी ट्वेंटी होएगा हमारा, क्या होगा, टी ट्वेंटी, टी का मतलब होता है टी ट्वेंटी। चलिए साहब, T twenty, T twenty, T twenty. अब यहां क्या कहते हैं हम कि भाई ये जैसे यू है, यू है ना, तो यू पे क्या कहोगे, यू कितने पर है, 21 पर है। तो 21 को अगर हम तोड़ें, 21, 21, 21 को अगर हम तोड़ें तो 21 कह सकते हैं, 21, 21। फिर यहां कह लीजिए you give me, you, you से बनता है ये, you can you give me, या यू गे, you gave him इक्कीस, you gave him इक्कीस। तो क्या कहोगे, इक्कीस, इक्कीस को हमने किसमें तोड़ा, इक्कीस में तोड़ लिया, तो क्या होगा, you give me इक्कीस। अब हमारा पास वी बचा है, वी, वी को क्या कहोगे भाई, वी अगर हम लिखें we are to ये, और फिर we have to, we have to, मतलब वी are to और we have to, मतलब हम भी दो और हमारे भी दो, हम भी दो और हमारे भी दो। वी से क्या कहोगे, we are two, we have to, we are two, we have to का मतलब होता है वी ट्वेंटी टू पर है। तो क्या होगा, डब्ल्यू, डब्ल्यू का मतलब क्या होता है, डब्ल्यू का मतलब होता है वर्क भी लगा लीजिए, वर्किंग नॉलेज भी लगा लीजिए। तो ये क्या कहोगे, work with twenty three people, work with twenty three people, twenty three people. अब इन्हें देखिए, वर्क विद 23 पीपल। अब हम अगर देखते हैं, इनके बारे में सोचते हैं, तो अगर हम एक बार इन्हें देख लेते हैं तो क्या होगा दोस्तों, अब मैं आपको बता देता हूं। जैसे ये तो रही हमारी सीधी चलने वाली अल्फाबेट। अगर हम इसके विपरीत चलते हैं, मतलब जेड से शुरू करते हैं, तो क्या करोगे? आप जानते हो there are 26 letters in the alphabet English. तो क्या करोगे आप, अगर कोई सा भी निकालना चाहते हो, मान लीजिए आप लेफ्ट साइड से या राइट हैंड साइड से, राइट हैंड साइड से आप के का नंबर निकालना चाहते हैं, के का, और के का आपको पता है कि भाई उधर से तो के ग्यारहवा होता है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, आ, वैसे तो 26 होते हैं, लेकिन हम 27 में से क्या घटाएंगे, 11 घटा देंगे, तो वो हमारा के का मान आ जाएगा, के का मान आ जाएगा, ठीक है। मान लीजिए हमें पता है कि भाई 18, 18 क्या होता है, 18 पर, 18 पर आर आता है, क्योंकि आर राइट टू वोट है, राइट टू वोट, आर का मतलब होता है राइट टू वोट, तो क्या होता है, राइट टू वोट होता है आर, ठीक है, समझ गए। तो आर को कैसे निकालेंगे, आर राइट टू वोट है तो 18 है वो, तो 18 कैसे निकालेंगे, 27 माइनस 18 is equal are, ये निकल जाएगा। यदि हमें निकालना ओ, ओ you are 15, ओ का मतलब 15 पर है, no I am 14, O you are 15, no I am 14, तो हम 14 को कैसे निकालेंगे, 27 माइनस 14 is equal क्या होगा, is equal N, समझ गए, ये आ जाएगा। अब हम एक बार ये ट्राई कर लेते हैं कि आपने कितना सीखा है, कितना देखा है, कितना सुना है, हम देख लेते हैं। देखो क्या होता है, ए बी सी डी का तो आपको पता ही है, ए वन पे है, बी टू पे है, सी डी पे है, सी थ्री पे है, डी फोर पर है, ई फाइव पर है। तो एफ आता है, F fix, F fix with six. तो एफ के बाद क्या आता है, एफ जी आता है, जी सेवन, फिर एच आता है, एच का मतलब लगा दीजिए हाइट लगा दीजिए, हार्ट लगा दीजिए, हार्ट एट इंच का है हमारा, हार्ट एट इंच का है। तो आगे आता है आई, आई का होता है I know, I know who are you, मैं अच्छी तरह जानता हूं, I know very well, I know, know का मतलब nine, I know very well, मैं अच्छी तरह से जानता हूं। जे आता है, जे का मतलब होता है जेब लगा लीजिए कि मेरी जेब में तो दस रुपए भी नहीं है। There, there are ten, there are, there are no ten rupees, there is no ten rupees in my pocket, ठीक है। और आगे हम चलते हैं, इसके बाद में टेन के बाद में क्या आता है, जे के बाद में क्या आता है, के आता है। के का मतलब कन्यादान, ग्यारह रुपए का ही कन्यादान करके आना भाई, कन्यादान ग्यारह रुपए का ही करके आना। और के के बाद क्या आता है, के के बाद आता है एल। एल आजकल क्या होने लगा, एल आजकल बच्चों में बहुत बढ़ रहा है। तो एल लव, लव स्टार्ट हो जाता है उसके ट्वेल्व की एज से ही। लव क्या स्टार्ट हो जाता है, ट्वेल्व की एज से ही लव स्टार्ट हो जाता है।
एम होता है मंकी। जब मंकी कूदता है, मंकी जंप करता है, तो थर्टीन पर मंकी जंप करता है। नो, नो के बाद आता है no I am no four, I am not fourteen, O you are fifteen. O का मतलब होता है फिफ्टीन पर, और आ, आ इसके बाद आता है आपका सिक्सटीन पर। सिक्सटीन पर क्या कहते हैं, प्रेमी और प्रेमिका की एज एटलीस्ट सिक्सटीन ईयर्स तो होनी चाहिए। प्रेमिका और प्रेमी की एज एटलीस्ट, मतलब पी से प्रेमिका, पी से प्रेमी, प्रेमी और प्रेमिका की एज एटलीस्ट सिक्सटीन होनी चाहिए। सेवनटीन, सेवनटीन पर क्या होता है, सत्रह पर होता है खतरा, सत्रह पर खतरा होता है। तो क्या है सत्रह पर खतरा क्यों, क्यों का क्यों लगाओगे, क्यों का मतलब होता है अब भाई क्यों सत्रह पर खतरा, मैंने कई बार सुना है सत्रह पर खतरा क्यों, क्यों का मतलब सत्रह पर खतरा। जैसे यहाँ एटीन आएगा, आर पर right to act, right to vote आ जाएगा, और राइट टू वोट का राइट टू वोट जो होता है वो एटीन की एज पर होता है। नाइनटीन एस उन्नीस आ जाएगा, sugar nineteen rupees per kilo per KG, nineteen rupees per KG sugar आता है, साल्ट आता है, सावर आता है, स्वीट आता है, कुछ भी कह सकते हो। ट्वेंटी टी ट्वेंटी होता है। ट्वेंटी वन क्या कहते हैं, you give, you gave him, you, you पर ट्वेंटी वन आता है कि भाई उसने इक्कीस उसको दी, तो he gave him, he gave him one kiss, मतलब वन किस का मतलब होता है इक्कीस, इक्कीस कह ले, he gave him इक्कीस, इक्कीस का कि भाई उसने एक किस दी। ट्वेंटी टू क्या होता है, ट्वेंटी टू we पर आता है, वी का मतलब we are two, we have two, हमारे पास दो और हमारे दो, हम दो और हमारे दो। आगे आता है इसके बाद में डब्ल्यू आता है work with twenty three people, work with twenty three people. अब देखिए, अब हम इसको लेकर चलते हैं साहब। चलिए अब हम यहां से कोई भी अक्षर लिखते हैं बीच में, जैसे हमने लिख दिया ये वी लिख दिया, लिख दिया भाई वी। वी का क्या होता है, वी का मतलब होता है we are two, we have two. तो क्या हुआ कि ये टू और ये टू, we आ गया ट्वेंटी टू पर, we is equal twenty two. अब हम आर पर लेकर चलते हैं। आर क्या होता है, आर से हमने राइट बताया था, right to vote. Right to vote कब मिलता है अधिकार, ये राइट टू वोट का अधिकार कब मिलता है, मिलता है एटीन पर। तो क्या होगा, are is equal eighteen होता है। ठीक है, अगर हम एस पर लेकर चले, एस पर क्या होता है, एस पर हम शुगर कह सकते हैं। शुगर, शुगर कहा था मैंने नाइनटीन रुपीज पर केजी sugar. अगर हम एल पर लेकर चलें, एल, एल क्या कहते हैं, एल से हमने लव बना था, और लव कब से स्टार्ट होने लगा आज, 12 से। Love starts from 12 age, 12 of age, ठीक है। तो यहां क्या है, तो क्या करोगे, एल बराबर 12 आ जाएगा, एस बराबर 19 आ जाएगा, राइट दोस्तों। अगर अब इसमें लगा लेने लगे, एन लगाने लगे, एन, एन का हमने बताया था आपको no, no I am not, I am not 14, तो एन बराबर होता है 14, ठीक है। और एन, एम क्या होता है, एम, एम का मतलब क्या, क्या लगा था हमने, मंकी लगा था, तो मंकी का यहाँ पे कूद जाता है, मंकी जो है, अ, जंप, क्या कर, क्या जंप करता है, मंकी जंप थर्टीन, अ, 13 फीट लगा लीजिए, monkey jump 13 feet at one time या इन वन टाइम, ठीक है, समझ गए। और हम, और हम करते हैं कि 16 पर क्या आता है कि 16 के एज पर प्रेमी और प्रेमिका होने चाहिए। प्रेमी और प्रेमिका का मतलब क्या होता है, पी, पी का मतलब होता है प्रेमी और प्रेमिका। तो क्या होता है, प्रेमी कहे लव, प्रेमी कहे या प्रेमिका कहे, तो वो क्या होता है, पी इज इक्वल 16। और, अ, क्यू, क्यू का मतलब क्या होता है भाई, 17 पर खतरा क्यों, 17 पर खतरा क्यों, समझ रहे हो, कोई दिक्कत है नहीं है ना। चलिए, और जो भी, जो भी मिलते हैं, या मान लीजिए एफ लिखते हैं हम, एफ, तो एफ क्या होगा, fix with 6, fix with 6, ठीक है। एच जो होगा, एच हमने कहा था, एच से हाइट और हार्ट बना था, हार्ट भी लगा लीजिए, एच से हाइट और हार्ट बना था, तो एच आठ कह लेंगे कि 8 इंच का उसका हार्ट है, समझ गए, क्लियर। अब हम एक बार सारी लिख कर देख लेते हैं, आपके याद हुआ या नहीं हुआ। फिर से एक बार इसको दूसरी चीज से लिख कर देख लेते हैं। देखिए साहब क्या है कि हम एक उल्टे भी लिख लेते हैं इनको, क्या होता है, जैसे A B C D E एक क्वेश्चन इसमें से जरूर आता है आपके सामने, एक क्वेश्चन कहीं भी ये उल्टा उनका रिलेशन बताएगा तो हम इसको कह देते हैं आज, इसको कह देते हैं हम बाई, इसको कह देते हैं सिक्स, इसको कह देते हैं डेंजरस वर्क या डेंजर, डेंजर वे, ठीक है। इसको कह देते हैं ईव, इसको कह देते हैं फू, इसको कह देते हैं जीटी रोड, जीटी रोड, इसको कह देते हैं हाई स्कूल, इसको कह देते हैं इंडियन रेलवे, इंडियन रेलवे, इसको कह देते हैं जेब कतरा, इसको कह देते हैं कनपटी, इसको कह देते हैं लो मन, लो मन, ठीक है। अब देखो ये उल्टा हो गया, इनको भी याद कर सकते हो आप। अब यहां देखो हमने एम को बताया था मंकी, थर्टीन पर कूदता है, हमने बताया था लो लव ट्वेल्व पे स्टार्ट होता है, हमने बताया था O O O you are fifteen, N बताया था N no I am fourteen, P P बताया था प्रेमी और प्रेमिका एट the start, कितनी एज होनी चाहिए उनकी, सिक्सटीन होनी चाहिए। क्यू, क्यू पर क्या बताया था हमने कि भाई खतरा क्यों, सत्रह पर खतरा क्यों। यू, यू पर बताया था हमने you give, you will give me इक्कीस या can you give me इक्कीस। यू, यू के मतलब इक्कीस, टी, टी का मतलब ट्वेंटी बताया था, जी का मतलब सेवन बताया था, देखो दोनों साथ साथ आ गई, G seven T twenty, G seven T twenty, G seven two twenty, G seven T twenty. तो यहां क्या है U F fix with six, क्या होगा V, V R two, we have to, V क्या होगा ट्वेंटी टू पर आएगा। अब यहां से आप इनको तैयार कर सकते हैं दोस्तों। अब ये मत कहना कि भाई ये याद करने का हमें फार्मूला नहीं पता चलता, ये फार्मूला है, आप इसे हंसते हंसते खेलते खेलते याद कर सकते हो, ठीक है, समझ गए, हंसते हंसते खेलते खेलते याद कर सकते हो, समझ गए। इंटरेस्टिंग लगा होगा आपको, नहीं लगा तो कोई बात नहीं, फिर भी याद करना है। अगर आपको ये, अ, ऐसा लगा है कि नहीं हम तो उसी तरीके से याद कर लेंगे जो आपका अपना मेथड है उससे याद कर लीजिए। रिजल्ट क्या आना चाहिए, रिजल्ट होना चाहिए कि आपके कंठस्थ होने चाहिए दोस्तों, राइट, समझ गए।
समझ गए? ख्वाहिशें इतनी, ख्वाहिशें इतनी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, बहुत निकले मेरे अरमा फिर भी कम निकले। ख्वाहिशें इतनी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, बहुत निकले मेरे अरमा फिर भी कम निकले। चलिए फिर एक नए टॉपिक के साथ होंगे आपके रूबरू, तब तक के लिए नमस्कार।